नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका my kisan dost पर। मैं हूं आपका kisan dost यश जाट। दोस्तों, यदि आप फलों के शौकीन हैं और फलों का राजा है होता है आम, और यदि आप अपने खेत पर आए, गार्डन में आए और उस समय आपके आम के पौधों पर बारह ही महीना आपको फल देखने को मिले तो आपका जो दिल है वो गार्डन गार्डन हो जाएगा। मेरा तो यहाँ पौधे देखकर दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ कि यहाँ आम के कुछ दसेक पौधे लगे हुए हैं जिस पर फल लगे हुए हैं, जबकि महीना चल रहा है अगस्त का और अभी तक बाजार के अंदर जो है आम आना बंद हो जाते हैं या फिर ख़त्म होने लगते हैं। ऐसी स्थिति में यहाँ पर जब मैंने देखा कि अभी कच्चे आम लग रहे हैं और मैंने यहाँ जानकारी ली तो बारह ही महीने यहाँ पर आम आते हैं। तो आज बारहमासी आम के बारे में पूरी ही जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूँ। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि खेती किसानी से जुड़ी जानकारी आपको मिलती रहे। तो आज मैं यहाँ पर इस बगीचे के जो ओनर है उनको बुलाना चाहूँगा। तो जितेंद्र जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप हमें बारहमासी आम के बारे में जानकारी हमारे किसान भाइयों को दीजिए। सबसे पहले तो आपका जो परिचय है वो हमारे किसान भाइयों को दीजिए।
सर, मेरा नाम जितेंद्र व्यास है।
जी।
मैं गांव सरसोद का रहने वाला हूं, तहसील दलोदा है, जिला मंदसौर, मध्य प्रदेश। ये बारहमासी आम मैंने यूट्यूब पे एक वीडियो देखा था, कोटा के आसपास में किसी ने तैयार किया था ये पौधा, तो मैं वहाँ से मंगवाना चाहता था लेकिन वहाँ से उपलब्ध नहीं हो पाया। तो मैंने अपने एक Nursery है अपने मंदसौर में, तो उनसे संपर्क किया और उनसे बात करके उनसे आग्रह किया कि यार आपके पौधे आते हैं, उनके साथ मेरे ये पौधे मंगवा दें आप। तो उन्होंने बोला कि आज जी गाड़ी आएगी उस टाइम पे मैं आपसे बात करूंगा। तो उन्होंने ऐसे बात करके मेरे को कहा, तो मैं बाद में उनसे लगभग तीन महीने बाद उन्होंने उनका फ़ोन आया मेरे पास कि गाड़ी आ रही है व्यास जी, पौधे मंगवाना क्या? मैं जी मंगवाना है। तो कि कौन से मंगवाना? मैं बारहमासी मंगवाना मेरे बासी बाकी तो मैंने जैसे दशहरी है, लंगड़ा वगैरह ये सब लगा रखा था, लेकिन बारहमासी के पौधे नहीं थे अपने पास। तो कि कितने पौधे? मैं कि सौ पौधे मंगवाना। तो कि सौ तो उपलब्ध नहीं है वहाँ पर, अभी नई वैरायटी है तो इतना मिल नहीं पा रहा है। तो उन्होंने अपने को पचास पौधे उपलब्ध करवाए थे। तो पचास में से मैंने बीस मैंने लगाए थे और दो तीन मित्र भी थे, उनको भी लगाना था तो उनको भी दिए थे। तो उसमें से ये बीस पौधे मैंने यहाँ प्लांट किए थे लाके।
यहाँ बगीचे में बीस पौधे सर ने लगा रखे हैं। सर, किस समय आपने इन पौधों को लगाया था, कौन से वर्ष में आपने लगाया था?
ये सर पाँच साल के पौधे हो गए आज। ये पांचवी बरसात आ गई।
पाँच साल के पौधे भी काफ़ी छोटे हैं। तो सर, आपने इनको लगाया, उसके बाद कब से फल इसमें आना स्टार्ट हो गया?
इसकी ग्रोथ इसलिए कम होती है कि ये क्या है कि जैसे अपन ला के लगाते हैं उस टाइम से ही फल देना चालू कर देता है। जी, जैसे मैंने ला के लगाया था लगभग यूँ समझिए आपकी इतनी हाइट होगी इसकी, बस ये यहाँ से इतनी सी हाइट होगी और उस, उसके ऊपर फूल और फल आ रहा था।
तो जैसे जो फल देगा लगातार उसकी तो ग्रोथ कम ही होगी।
जी फल देने
और जैसे ये एक साल में एक बार जो फल देते हैं लंगड़ा चौसा वगैरह, ये तो ग्रोथ अच्छी कर रहे हैं।
जी।
उनकी हाइट तो लगभग दस दस बारह बारह फीट होने जा रही है अभी।
जी।
और इसकी क्या है कि लगातार फल देने के कारण ग्रोथ कम होती है।
जी।
और थोड़ी ये मेरे यहाँ जगह भी हल्की जगह है, ये अपने लाल मोरम वाली जगह है, तो इसमें थोड़ा ग्रोथ धीरे ही करेगा पौधा, बस ये है।
हम्म हल्की जगह, काफ़ी हल्की जगह है। जी। जी। यानी कि दोस्तों देखा जाए तो एक अनुमान में लगा सकता हूँ कि यदि इन पौधों को आप छत पर लगाते हैं बड़े गमले में तब भी ये फल देने के लायक है।
हाँ, बड़े गमले में अच्छा आप उपजाऊ मिट्टी डाल के उसमें अगर लगा।
हाँ उपजाऊ मिट्टी वर्मी कंपोस्ट अगर आप डालकर लगाते हैं तो ये अपने छोटे से गार्डन में भी फल दे सकते हैं। आपके जो छत पर आप अगर फल लगाते हैं तब भी वहाँ आपके फल मिल जाएंगे। सर आप मुझे ये बताइए, ये पाँच साल के पौधे होंगे है ना, पौधे लगाने के बाद इसमें आपने क्या क्या दिया, कैसे प्रबंधन आपने किया?
सर सही बात तो ये है कि मैंने अभी तक इसमें एक कोई भी फर्टिलाइज़र वगैरह कुछ नहीं दिया मैंने, कोई खाद नहीं दिया मैंने, केवल इसको पानी देता हूँ बस।
अच्छा। जी। जी।
और अगर मैं इन पे उतना ध्यान दे देता, फर्टिलाइज़र वगैरह ये अपने जैविक खाद वगैरह ये भी ध्यान दे देता तो और इसकी मेरे को मतलब ज़्यादा नहीं तो वो दस परसेंट ग्रोथ अच्छी हो जाती इसकी।
अच्छा।
ये है जी, इससे दस परसेंट और भी बढ़ोतरी अच्छी होती है इसकी।
जी। तो इस इस किस्म का कोई अलग से नाम आता है या फिर इसको सिर्फ बारहमासी ही बोला जाता है?
सर मैंने तो अभी तक बारहमासी के नाम से ही सुना है, लेकिन सदाबहार भी बोलते हैं बहुत से कि सदाबहार आम है ये।
जी।
तो मेरे तो जो दो तीन जगह सुना है और पढ़ा है तो उसके हिसाब से तो मैंने इसको बारहमासी के नाम से ही जाना है।
हम्म जी।
जी।
आ, सर आप जैसे मान लीजिए ये एक पौधा है और इसकी हाइट भी कम है, तो एक पौधे पर आपको रेगुलर कितने फल मिलते रहे हैं?
सर अभी लगभग बीस या पच्चीस दिन, महीना मान लें आप, एक महीने भर पहले लगभग ये जो अभी माल लग रहा है इतना इस पे से अपनों ने उतार लिया है।
लगभग कितने किलो होगा?
लगभग चार पाँच किलो, चार पाँच किलो इस पौधे से चार किलो माल तो अपनों ने लिया है, पका हुआ माल, जैसे वो पकता रहा है और बच्चे और हम तोड़ के ले जाके घर पे खाने में काम में लेते रहे।
चार पाँच किलो। जी।
और बाकी ये फिर उससे बाद का है जो अभी तैयार हो रहा है, ये लगभग एक महीना नहीं पकेगा अभी।
जी।
जी।
मतलब ये गया, फिर इसके बाद और फूल दिख रहे हैं तो वो फिर से
ये जैसे ये जाएगा और वापस यहाँ से फुटाव वगैरह चालू हो जाएगा और नया फूल और फल फिर नया आएगा, तो वो लगभग आप यूँ समझिए कि दिसंबर जनवरी में जाके वो पकना चालू होगा।
अच्छा।
हाँ, और दिसंबर जनवरी जी
यानी कि ऐसा देखा जाए कि लगभग ये फल पकने में एक फल फूल से फल बनने में कितना समय लग रहा है?
ये लगभग यूँ समझिए आपके चार साढ़े चार महीना।
चार साढ़े चार महीने, यानी कि एक साल में
नहीं, फल से मतलब पकने में, हाँ वो चार साढ़े चार महीना।
जी। जी।
तो मैं वही पूछ रहा हूँ तो यानी कि एक साल में आप कम से कम तीन बार फल आराम से ले सकते हैं, है ना?
हाँ तीन बार आ रहा है इस पे फल, तीन बार आराम से आ रहा है।
तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और जब मार्केट में फल नहीं रहते हैं तब आपने इसका इस इस पर फल मिलते हैं।
तो उस टाइम पे इस पे फल मिलता है।
अभी मार्केट में फल जी
जैसे अपन सोयाबीन की कटिंग करते हैं ना, उस टाइम पे इस पे फल पकता रहता है उस टाइम।
जी। तो उस समय बाजार का क्या मूल्य रहता है? आपने कहीं दिया, कभी बेचा?
नहीं नहीं, अब अभी तक तो अपने जैसे मिलने वाले और अपने घर पे ही ज़्यादा पौधे नहीं है, बीस पौधे हैं। अब अगले साल में थोड़ा प्लान बना रहा हूँ, तीन बीघे का दो सौ पौधे और लगाने का सोच रहा हूँ।
नहीं, आपने ट्राई किया क्या मार्केट में कि ऑफ सीजन में जाके कभी आम देखे हो, उनकी प्राइस क्या रही हो?
नहीं नहीं, आम तो हाफ सीजन में तो जैसे अपन जो अपने सोयाबीन कटिंग करते हैं, काती महीना बोलते हैं उसको, उस टाइम पे आम कहाँ मिलता है बाजार में?
जी जी जी
उस टाइम पे तो बाजार में आम रहता ही नहीं है।
जी, यानी कि उस समय अच्छा पैसा किसान भाइयों को मिलता
हाँ, उस टाइम पे अगर, अगर बाजार में अगर आम मिले तो ये तो सौ रुपये डेढ़ सौ रुपये किलो भी अगर आप मांगोगे तो मिल जाएगा बाजार में आपको।
जी। तो यहाँ पर सर ने काफ़ी अच्छी जानकारी दी कि जब मार्केट में आम नहीं होते हैं तब बारहमासी पर आम मिलते हैं। और बहुत अच्छी बात ये है कि मैं मध्य प्रदेश में हूँ और जबकि आमों के लिए यूपी काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध, यूपी में आपको सभी तरह के आम मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर आप बारहमासी आम भी बढ़िया तरीके से भैया ले रहे हैं।
हाँ, यूपी में
इन पौधों में किसी तरह की कोई दिक्कत तो नहीं आई आपको?
अभी तक तो अपने उन्होंने जो बीस पौधे लगाए, बीस ही पौधे सक्सेस चले अपने यहाँ। जैसे मैंने वो लंगड़ा और चौसा वगैरह वो लगाया तो उसमें तो और कभी दो चार पौधे सूख गए, लेकिन इसमें सूखने की कोई समस्या नहीं आई।
जी जी
जो भी पौधा लगाया सब चल गया अपने।
अच्छा।
हाँ, सूखा नहीं एक भी पौधा।
हम्म हम्म
और ग्रोथ तो मैं कह रहा हूँ आपको कि अगर जैसे वो अपन क्या बताएं, आप दूध देने वाली गाय के ऊपर उदाहरण दे दूँ आपको, जो गाय अगर साफ दिल से दूध देगी तो उसकी हेल्थ कभी नहीं बनेगी, और अगर जो दूध देने में बेईमानी करेगी तो वो अच्छी हष्ट-पुष्ट दिखेगी।
हम्म हम्म, जी
तो वो वो सिस्टम है इसमें, ये बारह महीने आपको फल दे रहा है
फल देगा तो पौधे की ग्रोथ नहीं होगी, ये बरोबर बात है आपकी।
तो ग्रोथ नहीं होगी वो, है ना।
जी, तो यहाँ आप किसान भाइयों को हमारे चैनल के माध्यम से क्या संदेश देना चाहेंगे कि इस तरीके के आम उन्हें लगाने चाहिए या नहीं लगाने चाहिए?
मेरे हिसाब से तो ज़्यादा नहीं तो आप भली अपने घर की फुर्ती के हिसाब से भी ज़्यादा नहीं दस दस पंद्रह पंद्रह पौधे भी लगा देंगे तो आपके घर में और अपने आसपास के मिलने वालों के लिए बेसीजन आपको आम उपलब्ध रहेगा।
जी, जब चाहो तब आम की चटनी खा सकते हो आप।
हाँ, आम की चटनी खा सकते हो।
जी, और पके हुए आम भी खा सकते हो। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी जानकारी दी। सर, कई बार होता ये है कि मैं वीडियो बनाता हूँ, जैसे आपकी तो Nursery है नहीं, लेकिन कई बार मैं वीडियो बनाता हूँ तो किसान भाइयों के सवाल आते हैं कि सर हमें जो किसान के हैं उनके नंबर दो या फिर ये पौधे कहाँ पर मिलेंगे।
जी
तो क्या आप हमारे किसान भाई जो हमें देख रहे हैं उनकी हेल्प कर सकते हैं पौधे दिलवाने में या फिर इस आम से जुड़ी जानकारी देने में?
जी, पौधे अगर कोई बोलेगा और आर्डर देगा तो अपन मंगवा के दे देंगे, लेकिन अपन अभी यहाँ मैं इतना मेंटेनेंस नहीं कर पाता हूँ कि मैं मैं यहाँ एक Nursery तैयार कर दूँ और ग्राफ्टिंग वगैरह वो सब, तो मैं बाहर से जहाँ से मैं पौधे मंगवाए थे वहाँ से मंगवा के उनको उपलब्ध करवा सकता हूँ।
जी, तो आपसे संपर्क करने का क्या ज़रिया है? आपसे फेसबुक पर संपर्क करें या आपको किसान भाई सीधा फ़ोन करे, और फ़ोन करे तो किस समय करे, वो जानकारी भी दीजिए।
मेरा नंबर है nine double zero nine zero one two three nine zero. इस पे आप शाम को सात आठ बजे के बाद नौ दस बजे तक कहीं किसी भी टाइम पे कॉल कर लें। दिन में क्या है कि दिन में अपन खेती में लगे हुए रहते हैं, अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो मैं ज़्यादा उसमें टाइम दे के आपको वो विस्तार से समझा नहीं पाऊँगा, लेकिन शाम को फ्री रहते हैं तो आराम से बोले अपन दस पंद्रह मिनट आधा घंटा भी बात करेंगे तो कोई टेंशन नहीं रहेगी। ये तो ये शाम का टाइम ठीक रहेगा बात करने के लिए।
तो दोस्तों, यहाँ पर भैया ने अपने नंबर शेयर किए हैं, तो जितने भी मेरे दर्शक हैं उनसे निवेदन करना चाहूँगा कि आप भैया को जो फ़ोन करें वो शाम को सात बजे बात करें, क्योंकि हर एक किसान अपने खेतों में काम करता है, समय नहीं मिल पाता है, अपने खेती और दूसरे अदर व्यवसाय को समय देना होता है। तो आप शाम को सात बजे से नौ बजे तक आप भैया को फ़ोन कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, और इससे जुड़े यदि आपके कोई सवाल है तो हमें ज़रूर बताइएगा। साथ ही यह वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो इस वीडियो को अधिक से अधिक किसान भाइयों तक शेयर करिएगा। जल्दी मुलाकात करेंगे एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय किसान।